Welcome to Marhaba life channel में आपका मरहबा है, वेलकम है। आज जो मैं बताने वाला हूँ आपको, ये तीस दिन का टाइम टेबल जो रमज़ान शरीफ में बहुत सारे लोग सहरी अफ्तारी के लिए टाइम पूछते रहते हैं, तो मेरा आप डिस्क्रिप्शन वो देख भी रहे हैं और साथ में इसका आप थंबनेल भी देख रहे हैं। तो आपको मैं ए टू जेड बताता हूँ तीस दिन का। जैसे मैं पहले आपको बताऊँगा सहरी का ख़त्म टाइम, फिर अफ्तारी का शुरुआत वाली टाइम। और जो मैं टाइम बताने वाला हूँ इससे दो मिनट या तीन मिनट पहले आप सहरी खाना बंद कर दें और अफ्तारी में तीन मिनट लेट करें, क्योंकि ये जो टाइम है फ़िक्स वाला टाइम है, तो आप अपने हिसाब से दो तीन मिनट लेट कर लीजिए अफ्तारी में और पहले खाना छोड़ दीजिए सहरी में। तो सबसे पहले तीन मैं तीन अप्रैल से हो रहा है ना, तो मैं एक अप्रैल का ही टाइम बताता हूँ। पह, पहला जो टाइम है एक अप्रैल का, ठीक है, ख़त्म सहरी है चार बजकर तिरपन मिनट पे और वक्त इफ्तारी है छः बज के उनतालीस मिनट पे, याद रखिएगा। दो तारीख को, दो अप्रैल को चार बावन पर है और ख़त्म वक्त इफ्तार छः बज के उनतालीस पर है। और तीन तारीख को चार इक्यावन पर है ख़त्म सहरी और वक्त इफ्तार छः चालीस पे है। चार तारीख को है चार पचास और ख़त वक्त इफ्तार है छः चालीस। और चार पाँच तारीख को चार अड़तालीस और अब वक्त इफ्तार छः इकतालीस पे। और साथ में छः तारीख को चार बज के सैंतालीस मिनट पर ख़त्म सहरी है और छः बज के बयालीस मिनट पे वक्त इफ्तारी है। और साथ में सात तारीख को चार बज के छियालीस मिनट पे ख़त्म सहरी और वक्त इफ्तार छः बज के बयालीस मिनट पे। आठ तारीख को चार पैंतालीस वक्त ख़त्म सहरी और छः बयालीस वक्त इफ्तार। नौ तारीख को चार बज के तैंतालीस मिनट पे ख़त्म सहरी और छः बज के तैंतालीस मिनट पे वक्त इफ्तार। दस तारीख को चार बयालीस पे ख़त्म सहरी, छः तैंतालीस पे वक्त इफ्तार। और ग्यारह तारीख को चार एक चार इकतालीस पे ख़त्म सहरी, छः चौवालीस पे वक्त इफ्तार। बारह तारीख को चार उनतालीस पे ख़त्म सहरी, छः बज के पैंतालीस मिनट पे वक्त इफ्तार। तेरह तारीख को चार बज कर अड़तीस अड़तीस मिनट पे ख़त्म सहरी और छः बज के पैंतालीस मिनट पे वक्त इफ्तार। चौदह चौदह तारीख को चार बज के सैंतीस मिनट ख़त्म सहरी, छः बज के छियालीस मिनट पे वक्त इफ्तार। पंद्रह तारीख को चार बज के छत्तीस मिनट पे है ख़त्म सहरी और छः बज के छियालीस मिनट पे है वक्त इफ्तार। सत्रह तारीख को है चार बज के तैंतीस मिनट ख़त्म सहरी, छः बज के छः सैंतालीस मिनट पे है आपका वक्त इफ्तार। <clears throat> अठारह तारीख को चार बज के बत्तीस मिनट पर ख़त्म सहरी और छः बज के अड़तालीस मिनट पर वक्त इफ्तार। चार बज उन्नीस तारीख को चार बज के इकतीस मिनट पर ख़त्म सहरी और छः बज के उनचास मिनट पर है वक्त इफ्तार। और बीस तारीख को है चार बज के तीस मिनट पर ख़त्म सहरी, छः बज के उनचास मिनट पर वक्त इफ्तार। इक्कीस तारीख को है चार चार बज के अट्ठाईस मिनट पर ख़त्म सहरी, छः बज के पचास मिनट पर वक्त इफ्तार।
बाईस तारीख को है चार बज के सत्ताईस सत्ताईस मिनट पे ख़त्म सेहरी, छः बज के पचास मिनट पर वक्त इफ्तार। तेईस तारीख को है चार बज के तेईस मिनट पे <clears throat> ख़त्म सेहरी और छः बज के इक्यावन मिनट पे है वक्त इफ्तार। चौबीस तारीख को है चार बज के चौबीस मिनट पर ख़त्म सेहरी और छः बज के इक्यावन मिनट पर वक्त इफ्तार। पच्चीस को है चार बज के चौबीस मिनट ख़त्म सेहरी, छः बज के बावन मिनट पर वक्त इफ्तार। छब्बीस तारीख को है चार बज के बाईस मिनट ख़त्म सेहरी, छः बज के तिरपन मिनट पर वक्त इफ्तार। सत्ताईस तारीख को है चार बजे इक्कीस मिनट पर ख़त्म सेहरी, छः बज के तिरपन मिनट पर वक्त इफ्तार। अट्ठाईस तारीख को है चार बज के बीस मिनट पर ख़त्म सेहरी, छः बज के चौवन मिनट पर वक्त इफ्तार। उनतीस तारीख को है चार बज के उन्नीस मिनट ख़त्म सेहरी, चार छः बज के पचपन मिनट पर वक्त इफ्तार। तीस तारीख को है चार बज के अठारह मिनट ख़त्म सेहरी और छः बज के पचपन मिनट पर वक्त इफ्तार। ये तो रही आपकी आ, इसकी अप्रैल की। और मई में आइए, मई में है एक मई को छः बज के चार बज के सत्रह मिनट पे है ख़त्म सेहरी और छः बज के छप्पन मिनट पे वक्त इफ्तार। दो तारीख को है चार बज के पंद्रह मिनट पर ख़त्म सेहरी और छः बज के छप्पन मिनट पर वक्त इफ्तार। तीन तारीख को है <clears throat> चार बज के चौदह मिनट पे वक्त ख़त्म सेहरी और छः बज के सत्तावन मिनट पे है वक्त इफ्तार। पाँच तारीख को है छः बज के चार बज के बारह मिनट पर ख़त्म सेहरी, छः बज के अट्ठावन मिनट पे ये है आपका वक्त इफ्तार। सात तारीख को है चार बज के ग्यारह मिनट पे ख़त्म सेहरी और छः बज के उनसठ मिनट पे है वक्त इफ्तार। सात तारीख को चार बज के दस मिनट पर ख़त्म सेहरी और छः बज के उनसठ मिनट पे वक्त इफ्तार। आठ तारीख को है चार बज के नौ मिनट ख़त्म सेहरी और सात बज सात बजे वक्त इफ्तार। और आठ तारीख नौ तारीख को है चार बज के आठ मिनट पे ख़त्म सेहरी और सात बजे क्या है वक्त इफ्तार। दस तारीख को है चार बज के सात मिनट पे ख़त्म सेहरी और सात बज के एक मिनट पे वक्त इफ्तार। और साथ में है हमारे ग्यारह तारीख का चार बज के छः मिनट पे ख़त्म सेहरी और सात बज के दो मिनट पे वक्त इफ्तार। बारह अप्रैल बारह मई को सात बज के दो मिनट पे चार बज के पाँच मिनट पे ख़त्म सेहरी, सात बज के दो मिनट पे वक्त इफ्तार। तो मैंने बारह तारीख का बता दिया। कुछ लोग रो, रोज़ा रखने के बाद भी रोज़ा रहती हैं, औरतें ज़्यादातर, मर्द भी रहते हैं, तो इसलिए मैंने दस दिन एक्स्ट्रा बता दिया। और भी अगर पूरे पूरे साल भर का आप टाइम टेबल जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट में कीजिए और साथ में कमेंट में लिखिए कि मुझे पूरे साल का life time permanent time table Ramzan शरीफ का चाहिए। ये दिल्ली दिल्ली के लिए है। बाकी अपने शहरों में अगर बनाना चाहते हैं अपने शहरों के हिसाब से तो आप देख लीजिए चार्ट में कि आपके शहरों में कितने मिनट दिल्ली से पहले सूरज डूबता है या कितने मिनट पहले दिल्ली से बाद में सूरज डूबता है। उसी हिसाब से आप वक्त को घटा बढ़ा के आप इस टाइम से फ़ायदा उठा सकते हैं। ठीक है, अगर आप चाहें WhatsApp पे भी अगर मंगाना चाहते हैं टाइम टेबल रमज़ान शरीफ का तो WhatsApp पे भी मैं भेज सकता हूँ। और <clears throat> ये बनाया गया है मदरसा इमदादिया बैतुल उलूम बांका बिहार, जो एक मदरसा बनाने की नीयत से शुरू हुआ है, मगर ये अभी तक शुरू ही नहीं हुआ। इसकी वजह है फंडिंग। फंडिंग नहीं, इनके पास पैसे नहीं है, इसलिए ये काम रुका पड़ा है। अगर आप चाहें कि इसकी मदद करके, इसकी फंडिंग करके आप इसको आगे बढ़ाएं ताकि गरीब मुसलमान बच्चे हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, अरबी, फ़ारसी, लड़का लड़की हर इंसान इससे फ़ायदा उठाए, तो इसमें सहयोग कर सकते हैं। अगर आप सहयोग कर सकते हैं, मदद कर सकते हैं, तो आपका वेलकम है। मैं आपको कैसे कैसे सहयोग करेंगे वो आपको पूरा तरीका बताऊंगा। थैंक यू, शुक्रिया पूरी वीडियो सुनने के लिए।